मंच पे उपस्तित सभी मानने और नेतागण और मेरे सामने लाखों की संख्या में उपस्तित मेरे देश भक्ता, देश प्रमी, भाई और बेहनों हम सब को पता ये कोई चुनावी राइली नहीं है अपनी दो बेहने हिम्मत से लड़ रही है अगर बेहन हिम्मत से लड़ रही है तो भाई कैसे पीछे रहेगा और इसलिए हम सब दोनों अपनी जो बेहने हैं कलपनाजी है, सुनिताजी है, आप चिंता मत करो सिर्फ हमें नहीं, पूरा अपना देश हिंदुस्तान आपके साथ में है देश में जो सिती है, मैं दोहराना नहीं चाहूंगा एक कुछ दिन पहले आशंका थी कि क्या हमारा देश तानाशाई के ओर चल रहा है लेकिन अब वो आशंका नहीं नहीं, अब वो सच्चा ही है अगर बीजेपी सरकर को इससे लगते होगा, लग रहा होगा कि अर्विन जी को आरस किया, हेमन जी को आरस किया, तो लोग दर जाएंगे लेकिन उनको आज तक पता नहीं, उन्होंने अपने देश वासें को कभी पहिचाना नहीं मेरे भारत का हर कोई, डरने वाला नहीं, लडने वाला है और अगर हिम्मत है, तो बाकि आपकी सारी एजन्सिज हैं, ED, CBI, Income Tax जैसे हम इंडिया घडबंदन बना कर सबके सामने आए हैं अगर आपने हिम्मत है, तो बीजेपी को मैं कहता हूँ, चुनोती देता हूँ कि बाकि सारी लोगों को छोड़ दो, आप सिधा आपके बैनर पर लगा दो कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं, वो ED, Income Tax और CBI है लेकिन अब समय आया है, कितने दिन तक हम उनके आलोचना करते रहेंगे अब तो उनका सपना इसा है कि 400 पार, मैं पूरे देश को आवाहन करना चाहता हूँ कि एक व्यक्ति और एक पार्टी की सरकार देश के लिए खतरनाक हो गई है और अब वो समय आया है कि एक पार्टी और एक व्यक्ति की सरकार नहीं चलेगी पूरे देश को मैं आवाहन करता हूँ कि हम सब को अब चाहिए मजबुत देश चाहिए और मिली जुली सरकार हमें लानी ही होगी देश में जितने सारे प्रांत है जितने सारे राज्य है उनका सन्मान करने वाली सरवतमों की सरकार अगर हम लाते हैं तो ही देश भज सकता है ने तो फिर आपका सवाल है आपका भविश्य आप किसके हाथ में देना चाहते हो हम सारे आए हैं चुनाओं के प्रचार के लिए नहीं आए हैं हम प्रजा तंत्र की रक्षा के लिए आए हैं और कैसी सरकार है अर्विन जी के उपर इल्जाम लगा दिया डाल दिया जेल में हेमन जी के उपर इल्जाम लगा दिया डाल दिया जेल में ये कौन सा तरीका है में ले लिया उनको साथ में ले लिया जिनके ओपर भरष्टाचार के आरोप भाज़पाने लगाए थे उनको उन्होंने वाशिंग में डाल कर साफ सुद्रा नहिला धोला कर अपने मंच पर विराजित कर दिया तो आप क्या विश्वास रख सकते हैं जितने देश में भरष् करें कि अधर में कि जो बाते हैं आज अपनी राली है इस किसीchnिए कहा किमें इस राली स्प्DI को फॉक्ट में का मेला का है है कि आप सारे लोग pops है मेरे देश के वासी मेरे देश्प्रेमी लोग क्या थग है ये सब्रस्तन व्रस्त्रिक ब्रस्टा आप उन्हों सक्यान नहीं आने दिया उनके जो रास्ते उसमें खिले डाल दिये उनके ओपर फिर गास्त तोड़ा लाखी चर्च किया तो मैं पूरे देश के किसानों को आवाहन करता हूं आप अन्द आता हो आप अन्द आता हो अन्द आता हो अन्द आता देवभव हमारी संस्कृति है जो सरकार किसानों को आतमकवादी मानते है और जो सरकार किसानों को दिल्या आने से रोकती है तो पूरे अब समय हैं कि पूरे देश किसानों ने किसानों को आतमक्वादी समझने वाली भाजपा सरकार को दिल्ली आने से रोकना होगा जैसे आपकी रहा उन्होंने आपके रास्ते दिल्ली आने से रोकी थी वैसे आप किसानों ने बीजेपी को दिल्ली आने से रोकना ही ह और एक नारा जो मैंने मुंबई में दिया था वो जो कहते हैं कि आपकी बार 400 पार मैं आपको आवाहन करता हूं कि जहां से आप आये हुए हैं आप जाओ अपने घर पे जाओ जहां भी जाएंगे गाओं में जाओ लिकिन एक नारा आपको देना होगा तानाशाई के खिलाफ अपकी बार भाझ़पात तड़ी पार अपकी बार भाझ़पात तड़ी पार और आइसे तानाशाई करने वालिग सरकार अब हम दिल्ले आने नहीं देंगे यहीं शप्त लेकर आगे हमें जाना होगा और फिर से एक बार सुनिता जी, कलपणा जी आप चिंता मत करो पूरा देश आपके साथ हैं आप लड़ाई जितेगी और हम सब लड़ाई जितेंगे प्रजा तंत्र जिते का जै हिन जै महाराश्चुर्ण